जय माता दी दोस्तों, ये देखिए हमारे बागीचे की सिंगल पैटर्न में ये नीलकंठ है। ये है सफ़ेद वाला नीलकंठ, जो भगवती माँ दुर्गा की सबसे प्रिय फूल है अपराजिता। तो दुर्गा पूजा में ये चाहिए होता है। हमारे गुरुजी का कहना ये है कि इसके बिना पूजा अधूरी है। तो मैं उसी हिसाब से ही बोल रही हूँ। तो गुरुजी के कहने पे ही मैं बोल रही हूँ। फिर ये है सफ़ेद वाला नीलकंठ भी बोल सकते हो, लेकिन इसका नाम है अपराजिता। तो ये है सफ़ेद वाला है। तो इसके भी, ये भी बहुत ही गुणकारी है। और ये है पांच पत पंख, पांच पत्तों पंखुड़ी वाली नीलकंठ। ये देखिए इसके पांच है, ये पांच पंखुड़ी वाली यह नीलकंठ है। तो हमारे बगीचे में अभी इस टाइम बहुत ही अच्छे खिले हुए हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा खिलते हैं, कम से कम पचास तो मैं तोड़ती हूँ पूजा के लिए। सबसे पहली बात यह है, मैंने लगाई है ये बेल पूजा के लिए, जैसे भगवान जी को चढ़ा सके इसीलिए। लेकिन ये इतनी सुंदर लगेगी मुझे मालूम नहीं था, पर बहुत ही सुंदर है ये। पर इसके गुणों के बारे में आपको क्या बताऊँ, ये गुण गुणों का खजाना है। अगर एक ये एक कप पानी में अगर ये चार पांच फूलों को तोड़ के गर्म पानी में डुबो दोगे तो इसका कलर बिल्कुल नीला हो जाएंगे थोड़ी देर बाद। फिर उसके पानी भी पी सकते हो, नीले रंग का नीलकंठ की पानी पी सकते हो, वो भी गुणकारी है, काम आती है। ज़्यादातर औरतों के लिए तो बहुत ही अच्छा काम आता है ये नीलकंठ। ये गुणों का खजाना है ये नीलकंठ। इसके जड़ भी काम आते हैं, है ना। और ये भोलेनाथ का तो प्रिय है ही, ये भोले बाबा का तो प्रिय फूल है ही, और नील माधव की भी प्रिय है। नील माधव कौन है मैं बता रही हूँ आपको। नील माधव ये है उड़ीसा पुरी में जगन्नाथ जी, उसका एक नाम नील माधव है। तो उनका भी सबसे प्रिय फूल ये है, विष्णुकांतंग नील माधव। तो उनका ये फूल चढ़ाया जाता है। और ये गुणों का खजाना भी है, अगर काम पे ढंग से लिया जाए तो, ये आयुर्वेदिक डॉक्टर के हिसाब से लिया जाए तो। हमारे बहुरानी ये आयुर्वेदिक डॉक्टर है, उनको पता है इसके बारे में, बहुत ही ज़्यादा जानकारी है इसके बारे में, इसके क्या क्या गुण है क्या नहीं है। और हमारे बगीचे में ये बहुत ही सुंदर लग रही है, देखिए।
और मैं इसकी बीज बना रही हूँ। आप लोगों में से किसी को चाहिए तो ले जाना या बता देना। ये तो मिट्टी में भी लगती है और ये गमले में भी लगती है। और ये जब फूल खिलते हैं कुछ इस तरह से बहुत ही सुंदर दिखते हैं। अभी सुबह सुबह है तो सुबह सुबह भी अच्छी लग रही है। अब थोड़ी धूप आने के बाद ये पूरी तरह से जैसे ये वाला खिले हैं, ये ऐसे ही खिल जाएँगे सारे neelkanth के फूल। तो मैंने तो इस साल खूब सारा मैंने बांट दिए हैं पौधे। अगर आप लोगों में किसी को चाहिए तो लगा लेना, गमले में भी ये हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से उग जाते हैं ये। ये हमारे बगीचे की सबसे प्यारे न्यारे फूल है neelkanth। इसकी और भी गुणकार, गुणकारी मतलब गुणकारी पौधा तो है, पर ये गुणों का खजाना है। हमें इतना तो पता है लेकिन आगे का नहीं पता, पर लेकिन आप डॉक्टर की सलाह से ले सकते हो, घर में लगा सकते हो, कोई नुकसानदेह वाली पौधा है नहीं और सुंदर भी लगती है। सिर्फ दवाई के रूप में काम में आए ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप घर में फूलों के लिए भी लगा सकते हो। और इसके बेल भी देखिए बहुत ही सुंदर दिखती है, है ना। तो इसके बेल लगा सकते हो सुंदरता के लिए भी, फूल आते हैं, फूल भी अच्छे काम आते हैं। पर मैंने ये पिया है, इसका गर्म पानी में डाल के एकदम नीला हो जाती है, तो मैंने पिया है। और इसको अगर आप कलरफुल कोई मिठाई बनाना चाहते हो तो इसको गर्म पानी में डाल के थोड़ा सा फिर उसमें डुबोने के बाद जो पानी आएगा नीले रंग का, वो मिठाई बनाने के, कलरफुल बनाने के लिए काम में ले सकते हो। तो ये आर्टिफिशियल कलर से बेस्ट है।